जय महादुर्गा शक्ति उपासना ओम आइं रीं क्लीं चामुन्डाए विच्चे जय महादुर्गा जय महादुर्गा जगत जननी महागौरी ही आदिशक्ति भगवती महादुर्गा है देवी दुर्गा उस महाशक्ति का नाम है जिसकी उत्पत्ती सारे देवताओं के तेज से हुई थी जिस समय महाबलशाली महाभयंकर असुर महिशासुर ने अपनी आसुरी शक्ति द्वारा तीनों लोकों पर विजह प्राप्त कर ली थी तब देवतागन असहाय होकर भगवान की शरण में गए ब्रह्मा विश्णु महेश ने देवी दुर्गा की आराधना करने और दुर्गा शक्ति को प्रगट करने की सलह दी थी सभी देवताओं ने भगवती दुर्गा का स्परण किया और अपने अपने शरीर से तेज प्रकट किया सभी देवों के तेज से मा दुर्गा शक्ति देवी की रूप में प्रकट हुई फिर सभी देवों ने अपने अस्त्र व शश्त्र उन्हें प्रदान किये महा देवी दुर्गा ने फिर महिशासुर से भयंकर युद्ध करके उसका संहार किया इसी प्रकार मधुकैटब, शुम्भ निशुम, रक्त बीश, चंड मुंड आदी राक्षसों का संहार किया मा जगदंबा ने देवताओं को उनकी खोई हुई प्रतिष्ठा वापस दिलाई भगवती मा दुर्गा में महा लक्ष्मी, महा सरस्वती, एवं महा काली टीनों का समावेश है इन्ही की महा माया शक्ति से स्रिष्ठी का संचालन होता है दुर्गा सप्तशती में देवी उपासना के लिए और सभी प्रकार की सिध्या वक्रिपा पाने के लिए देवी स्तुती और देवी वंदना का विधान है जिसमें अथ सप्तश्लोकी दुर्गा, श्री दुर्गा अश्टोतर शतनाम स्तोत्रम, अथ देव्याहा कवचम, अथर गला स्तोत्रम, अथ कीलकम, अथ नवारन विधी मंत्र, दुर्गा बीज मंत्र, अथ तंत्रोक्तम देवी सुक्तम, सिध कुंजिका स्तोत्रम, क्षमा प्रार्थना, दुर्गा चालिसा, सर्वकामदम, सरस्वती कवचम, इनका भक्ति भाव से जप, पाठ, श्रवन करने से मनुष्य को सभी कामनाओं के सिध्धि प्राप्ध होती है। मात्र शक्ति की कृपा से राजस्म प्राप्त होता है, सम्मान में वृध्धी होती है, मा दुर्गा जी की आराधना करने वाला प्राणी सभी प्रकार के सुख एवं एश्वर्य को प्राप्त करके अंत में मोक्ष प्राप्त करता है, जय अंबे, जय मा दुर्गा झाल